नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके चैनल ssc exam warriors में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे CISF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL के एग्जाम को लेकर। दोस्तों, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स के अंदर हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के एग्जाम निकाले गए थे, जिसमें आप लोग का पहले डॉक्यूमेंटेशन और फिजिकल था, इसके बाद आप लोग का रिटर्न एग्जाम था, आफ्टर that आप लोग का फिजिकल और टाइपिंग होगा, टाइपिंग होगा, फिर फिजिकल होगा, फिर आप लोग की एक फाइनल मेरिट लिस्ट होगी जिसमें आप लोगों का टोटल सिलेक्शन होगा। लेकिन देखिए दोस्तों, इसका अभी तक सिर्फ फिजिकल कंडक्ट कराया गया है और जो रिटर्न एग्जाम था उसके रिगार्डिंग ना तो कोई नोटिस है और ना ही कोई अपडेट थी अभी तक वेबसाइट पर, और ना ही कोई ऐसी डेट बताई गई थी कि आप लोग के CISF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL के एग्जाम कब तक कंडक्ट कराए जा सकते हैं। आप लोग को ऑफलाइन माध्यम से या ऑनलाइन माध्यम से, दोनों माध्यम से जितने भी नोटिस मिल रहे थे हम आप लोग को अपडेट दे रहे थे CISF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL के एग्जाम को लेकर। दोस्तों, यहाँ पर आप लोग का जो सीआईएसएफ यानी सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स है, इसके अंदर जो हेड कांस्टेबल की भर्ती चल रही है, इसके जो रिटर्न एग्जाम है, इसके रिगार्डिंग आप लोगों को कोई नोटिस देखना है तो आप लोगों को सबसे पहले तो सीआईएसएफ की वेबसाइट पर आना है। इसके बाद आप लोगों को नीचे जब स्क्रॉल करेंगे तो देखिए यहाँ पर तो आप लोगों को कोई नोटिस नहीं है। लास्ट नोटिस है वो मार्च का नोटिस है, जो नोटिस है एएसआई का, एलडीसी के थ्रू जो भर्ती कराई जाती है। लेकिन आप लोग जब सीआईएसएफ की एक और वेबसाइट यहाँ पर देखिए, for official website document CISF की जो ये वेबसाइट है, इसका लिंक मैं आप लोग को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस वेबसाइट पर आप लोग को आ लेना है, या फिर आप लोग सीआईएसएफ की जो वेबसाइट पर जाएंगे वहीं पर आप लोग को ये लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी आप लोग डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। तो जो भी रिक्रूटमेंट कराई जाती हैं उसके रिगार्डिंग नोटिस आप लोग को इस वेबसाइट पर मिल जाते हैं। ये खाली रिक्रूटमेंट की वेबसाइट है जो सीआईएसएफ की वेबसाइट है, यानी सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स की वेबसाइट है। आप लोग डायरेक्टली देख सकते हैं, सभी अपडेट यहाँ पर लिखी हुई है। नीचे देखिए दोस्तों, आप लोगों को online registration has been disconnected, तो यहाँ पर लिखा होगा अभी तक कोई भर्ती नहीं चल रही है सीआईएसएफ की तरफ से। तो जो आप लोग को अपडेट दे रहे होंगे कि भर्ती प्रक्रिया चल रही है, तो ऐसी कोई भर्ती प्रक्रिया नहीं है। यहाँ पर देखिए आप लोग का recruitment of head constable ministerial के रिगार्डिंग एक नोटिस है। दोस्तों, ये जो नोटिस है ऑफलाइन मोड के माध्यम से आया था, तो सात अगस्त को ऑफलाइन मोड के माध्यम से ये नोटिस हमने आप लोगों को प्रोवाइड करा दिया था। ऑनलाइन वेबसाइट पर इस नोटिस को नहीं डाला गया था जब तक। तो देख सकते हैं इस नोटिस के अंदर क्या अपडेट दी गई है CISF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL के एग्जाम को लेकर, जो आप लोग का रिटर्न एग्जाम होने वाला है। I hope इस नोटिस को आप लोगों ने पहले देख लिया होगा, लेकिन दोस्तों इसके रिगार्डिंग आप लोग की जो अपडेट है कि कब तक आप लोग के रिटर्न एग्जाम कंडक्ट कराए जा सकते हैं, इस नोटिस के रिगार्डिंग आप लोग की अपडेट को नहीं समझा जा सकता, क्योंकि यहाँ पर आप लोग का जो भी नोटिस सीआईएसएफ की तरफ से अभी तक आए हैं, जैसे एएसआई एलडीसी का हुआ, CISF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL का हुआ, सीआईएसएफ ट्रेड्समैन का हुआ, जो ये तीन भर्ती प्रक्रियाएं सीआईएसएफ में चली हुई हैं, इसमें सभी में एक सेम ही सिचुएशन बताई गई कोविड नाइन्टीन की जब ग्राउंड सिचुएशन क्लियर हो जाएगी जब एग्जाम कंडक्ट कराए जाएंगे। जब दोस्तों आप लोग के सभी एग्जाम कंडक्ट होने शुरू हो सकते हैं, यहाँ पर यूपी के अंदर बीएड के लाखों कैंडिडेट का एग्जाम कंडक्ट करा लिया, कोई प्रॉब्लम नहीं आई। वहीं आप लोग की सभी स्टेट अपना रिटर्न एग्जाम कंडक्ट करा रही है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। यूजीसी ने कंप्लीट कर दिया है कि वो अपने फाइनल ईयर के एग्जाम कंडक्ट कराएगी। तो जब ये सभी एग्जाम कंडक्ट कराए जा सकते हैं तो क्या सीआईएसएफ अपनी जो भर्ती प्रक्रिया है जो इतने लंबे समय अंतराल से अटकी हुई है, दो हज़ार उन्नीस की भर्ती प्रक्रिया क्या इसके एग्जाम कंडक्ट नहीं कराए जा सकते, जिसमें आप लोग का सिर्फ एक फिजिकल लिया गया है, बाकी और कोई भी टेस्ट नहीं लिया गया है। इसके अंदर तीन चरण बचे हुए हैं, अगर टोटल चरणों को देखा जाए तो चार चरण हैं, लेकिन एक आप लोग का मेडिकल को हटा दिया जाए तो फिर भी आप लोगों के तीन चरण हैं, जैसे सबसे पहले फिजिकल होना, फिर रिटर्न होना, फिर टाइपिंग होना, आफ्टर that medical होना। तो ये चार चरण का पूरा प्रोसेस है। और अगर इसके अंदर जो आप लोग के मेडिकल और जो आप लोग मेडिकल है, टाइपिंग है और एक आप लोग का रिटर्न एग्जाम है, ये तीनों चरण बचे हुए हैं। 2019 में भर्ती प्रक्रिया आई थी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की, और यहाँ पर 2019 के बाद इसमें भर्ती प्रक्रिया में सिर्फ 2019 में ही आप लोग का फिजिकल लिया गया था, और वो भी आप लोग का पिछले साल कंप्लीट एक, एक साल हो चुका है इस आप लोग का फिजिकल को लिए हुए, लेकिन अभी तक इस भर्ती प्रक्रिया में कोई और इंप्रूवमेंट देखा नहीं गया है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की तरफ से नोटिस है, यहाँ पर लिखा हुआ है कि जब तक इंप्रूवमेंट नहीं हो जाता कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन में, जब तक आप लोग का एग्जाम पोस्टपोन किया जाता है। लेकिन मुझे तो लग रहा है ये एग्जाम अभी तक, जैसे जब ये नोटिस था तो उसके बाद जब सात अगस्त को नोटिस निकाला गया था, तो इसके बाद अगर इसी बात कही जा रही है कि कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन में इंप्रूवमेंट के बाद ही कोई अपडेट आएगी, तो लगना, लग नहीं रहा है कि 2020 के अंदर ये एग्जाम हो सकता है। क्योंकि अगर 2020 के अंदर एग्जाम होता, इससे पहले ट्रेड्समैन, ट्रेडमैन का एग्जाम है, उसके रिगार्डिंग में कोई अपडेट नहीं है। क्योंकि ट्रेडमैन का एग्जाम होगा उसके दो तीन महीने बाद जाकर ही एग्जाम लेंगे हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का। जब ट्रेडमैन का एग्जाम अब तक नहीं लिया गया है, वो भर्ती प्रक्रिया भी आप लोगों का दो साल से अटकी हुई है, और ये हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की भर्ती प्रक्रिया है, इसको भी लंबा रोक दिया गया है। तो कम से कम 2022 में जाकर ही ये भर्ती प्रक्रिया पूरी हो सकती है अगर इस तरीके से इस भर्ती प्रक्रिया को चलाया जा रहा है तो। CISF को समझना होगा, या फिर रिक्रूटमेंट एजेंसी इसी अगर ये नहीं संभाल पा रहे हैं तो किसी और सीआरपीएफ को देनी होगी या फिर किसी को भी नोडल फोर्स को देनी होगी, जिससे वो जल्द से जल्द ऐसे एग्जाम को कंडक्ट करा सके और भर्ती प्रक्रिया को स्मूथ ढंग से कर सके। हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के पिछली बार जब फॉर्म आए थे तो ऑफलाइन मोड के माध्यम से आए थे फॉर्म, तो इस कारण से जो कैंडिडेट के पास एडमिट कार्ड गया था वो भी ऑफलाइन मोड के माध्यम से ही गया था, यानी ऑफलाइन उनके घर बाय पोस्ट एडमिट कार्ड पहुंचे थे। लेकिन इस बार आप लोग का ऑनलाइन मोड है, ऑनलाइन फॉर्म भरे गए हैं, इस कारण से लाखों की संख्या में आवेदन आए हैं। पिछली बार की संख्या में कई गुना ज़्यादा अभ्यर्थियों ने इस बार अप्लाई किया है। तो इस बार आप लोग का जो एडमिट कार्ड है वो सब ऑनलाइन मोड के माध्यम से आएगा, तो ऐसा मत सोचिएगा कि आप लोगों का ऑफलाइन कोई एडमिट कार्ड आने वाला है। ऑनलाइन मोड के माध्यम से आप लोगों के पास एडमिट कार्ड आएगा, जैसा कि फिजिकल के लिए हुआ था। इसी तरीके से ऑनलाइन मोड के माध्यम से आप लोगों का जो रजिस्ट्रेशन है, पासवर्ड है, उसके थ्रू आप लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे वेबसाइट से। आप लोगों का रिटर्न एग्जाम है, इसकी तैयारी आप लोग कर ही रहे होंगे, लेकिन आप लोगों के बीच थोड़ा मोटिवेशन नहीं जग रहा होगा कि एग्जाम कब तक कंडक्ट कराया जा सकता है। दोस्तों एग्जाम जितना डिले हो रहा है उतना ही कॉम्पिटिशन इंक्रीज हो रहा है, क्योंकि आप लोग के और भी एग्जाम आ रहे हैं। जो candidate CISF head constable minister के अप्लाई किए हुए हैं वो और कांस्टेबल, हेड कांस्टेबल, सीपीओ, इन सभी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे होंगे, तो लगातार वो प्रिपरेशन में लगे हुए हैं। तो आप लोग का जो हेड कांस्टेबल मिनिस्टर का एग्जाम है इस बार कट ऑफ ज़्यादा हाई जा सकती है इस बार, क्योंकि इस बार आप लोग का टाइम बहुत ज़्यादा दे दिया है CISF ने इस भर्ती प्रक्रिया को लेकर। तो देखिए दोस्तों, आप लोग को भर्ती प्रक्रिया की जो एग्जाम की डेट है इस पर आप लोगों को कोई भी ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है। एग्जाम की डेट जब भी अनाउंस होगी तो आप लोगों को ssc exam warriors चैनल पर डेट देखने को मिल जाएगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आप लोगों को हमारी आने वाली वीडियोस की ऑफिशियल अपडेट मिलती रहे। दोस्तों CISF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL के एग्जाम की टेंटेटिव डेट की बात करें कि कब तक आप लोगों का एग्जाम कंडक्ट कराया जा सकता है, तो दोस्तों यहाँ पर दो क्वेश्चन आते हैं। सबसे पहले तो CISF जो है ट्रेड्समैन का एग्जाम कंडक्ट कराएगी, इसके बाद हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का एग्जाम कंडक्ट कराएगी। इसके बाद उन्होंने एएसआई एलडीसी का भी एग्जाम कंडक्ट कराना है। चलो वो तो एलडीसी का एग्जाम है, यानी प्रमोशन का एग्जाम है।
उसको वो अपनी अलग डेट लेकर या कम अभ्यर्थियों के साथ है तो कभी भी कंडक्ट करा सकती है। लेकिन जो ओपन वैकेंसीज हैं वो आप लोग के दो एग्जाम है, एक तो ट्रेड्समैन का एग्जाम है, एक आप लोग का हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का एग्जाम है जो CISF conduct कराएगी। अब यहाँ पर दोनों एग्जाम को लेकर क्वेश्चन मार्क है कि पहले ट्रेडमैन का जो एग्जाम होने वाला है इसकी कोई अपडेट नहीं है, तो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के एग्जाम की अपडेट कैसे आ सकती है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, दोनों के एग्जाम के बीच आप लोग का दो से तीन मंथ का टाइम मिलेगा, जब जाके आप लोग एग्जाम कंडक्ट करा सकते हैं। क्योंकि ट्रेडमैन में भी कम अभ्यर्थी नहीं है, यहाँ पर भी आप लोग के बहुत अभ्यर्थियों ने फॉर्म भरे हैं, लाखों की संख्या में आवेदन यहाँ पर भी हैं। तो देखिए दोस्तों, आप लोग का हेड कांस्टेबल मिनिस्टर के अगर एग्जाम की टेंटेटिव डेट की बात करें तो आप लोग का जो एग्जाम है वो कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन को देखते हुए दिसंबर के एंड या फिर आप लोग का जनवरी में कंडक्ट कराया जा सकता है। तो ये दो महीने बचे हैं सिर्फ दिसंबर और जनवरी, जब आप लोग एग्जाम कंडक्ट कराए जा सकते हैं। और कोई भी डेट हमें दिख नहीं रही है कि आप लोग का एग्जाम इससे पहले कंडक्ट हो सकें, क्योंकि अभी तक कोई नोटिस नहीं है सीआईएसएफ की तरफ से, बिल्कुल ना है कोई भी एग्जाम को लेकर कि जब तक कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन में कोई इंप्रूवमेंट नहीं होता जब तक एग्जाम कंडक्ट नहीं कराए जा सकते। भर्ती प्रक्रिया रुकी हुई है। हमने कॉल करने के माध्यम से जब इन्फॉर्मेशन लेनी चाहिए CISF head constable minister के एग्जाम को लेकर, तो उन्होंने कहा कि वेबसाइट को देखते रहिए। और वेबसाइट पर सात अगस्त को जो नोटिस आने वाला था वो नोटिस आता है बीस अगस्त को। तो बताइए किस तरीके से कह सकते हैं कि हम ऑफिशियल वेबसाइट को देखते रहें। इतना डिले तो ये ऑफिशियली और नोटिस डालने में लगा देते हैं, जिस नोटिस को क्रिएट होने में इतना टाइम लग जाता है उस नोटिस को देने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा देते हैं। और सेम नोटिस जो हमें सात अगस्त को ही प्रोवाइड हो चुका था, जिसके रिगार्डिंग मैं आप लोगों को अपडेट पहले ही दे चुका था। CISF WRITTEN EXAM को लेकर कई नोटिस आ चुके हैं, कई अपडेट आ चुकी हैं, लेकिन वेबसाइट पर सिर्फ ये एक नोटिस देखने को मिला है और भी कोई नोटिस देखने को नहीं मिला है आप लोग की एग्जाम की अपडेट को लेकर। जब आप लोग का एग्जाम अप्रैल में होने वाले थे जब भी कोई अपडेट नहीं थी, और आप लोग का एग्जाम जब दिसंबर में सुनने को मिल रहा था जब भी कोई अपडेट नहीं है। देखते हैं दोस्तों, जब आप लोग के एग्जाम के रिगार्डिंग कोई भी अपडेट देखने को मिलेगी सीआईएसएफ की तरफ से तो आप लोग के वीडियो के माध्यम से इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। अभी तक के लिए इतना है कि आप लोग की जो टेंटेटिव डेट है एग्जाम को लेकर, जो आप लोग लगातार कमेंट कर रहे थे, दिसंबर या जनवरी में आप लोग का एग्जाम हो सकते हैं। एग्जाम जो है आप लोग के ऑनलाइन एडमिट कार्ड आएंगे और रिटर्न एग्जाम होगा आप लोग का, ना कि कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, यानी रिटर्न एग्जाम आप लोग का होने वाला है इस बार भर्ती प्रक्रिया में। और आप लोग के इसके बाद टाइपिंग टेस्ट भी होने वाला है, तो टाइपिंग की जरूर प्रैक्टिस कर लीजिएगा। आप लोग की जो रिटर्न एग्जाम है इसमें तो मोस्टली कैंडिडेट क्वालिफाइड हो जाते हैं, लेकिन मोस्टली कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट को ज़्यादा आप लोग भर्ती प्रक्रिया में नहीं लेते हो। आप सोचते हो कि टाइपिंग बहुत ईजी होती है, ऐसा नहीं है। हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की टाइपिंग काफ़ी टफ होती है, इसमें एक्यूरेसी को बहुत ध्यान से देखा जाता है। तो यहाँ पर देख लीजिएगा, टाइपिंग में भी बहुत सारे कैंडिडेट को बाहर किया जाएगा। तो आप लोग ऐसा ना हो कि अच्छे खासे मार्क्स तो ले आएँ लेकिन टाइपिंग में आप लोग फेल हो जाएँ, तो उसका जरूर ध्यान रखिएगा। टाइपिंग की प्रिपरेशन जरूर कर लीजिएगा, रेगुलर टाइपिंग करते रहिएगा, तो आप लोग भर्ती प्रक्रिया में कहीं ना कहीं पार्ट ले सकते हैं। तो ये दोस्तों आप लोगों का पूरी अपडेट हुई CISF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL की कि आप लोग के कब तक कंडक्ट कराए जा सकते हैं, टेंटेटिवली एग्जाम डेट कब तक हो सकती है। बाकी आप लोगों की सारी अपडेट मैंने इस वीडियो में दे दी है। बाकी अगर आप लोगों को कोई डाउट है CISF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL की भर्ती प्रक्रिया को लेकर तो आप लोग कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिएगा, मैं आप लोगों को इन्फॉर्म, इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। बाकी अगर आप लोग मेरे से संपर्क करना चाहते हैं सीआईएसएफ की भर्ती प्रक्रिया को लेकर तो आप लोग नीचे इंस्टाग्राम का लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप लोग डायरेक्ट मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलिएगा दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की अपडेट के साथ। जब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।